भाई 2021 मॉडल है और काफ़ी चल भी गया ट्रैक्टर, ऐसा नहीं कि खड़ा ही रहे ना। तो भाई सौ में कोई समस्या है, जो समस्या है वो मैं आपको बताने वाला हूँ वीडियो में कि भाई समस्या है तो है, है कहाँ। देखो समझ कोई भाई किसान ट्रैक्टर लेना चाह रहा तो सबसे पहले तो ये डिसाइड करना चाहिए कि भाई हमारे क्षेत्र में ट्रैक्टर की रीसेल किसकी अच्छी है, क्योंकि देखो कि वो भाई मेजर समस्या है। आप भाई ट्रैक्टर के मरघाट ये सब चीज़ें मोड़ सकते हैं अगर आपने इस तरीके से सेटिंग नहीं करी। ये देखो भाइयों, ये चीज़ हमने ऐसे करी थी, मैं फोटो। राम राम भाइयों। भाइयों आज की वीडियो जो है farmtrac 60 के ऊपर है, ये एफ सत्रह मॉडल है। आज की डेट में भाइयों एफ इकतालीस आ रहा है जो पचपन एच पी कैटेगरी में आता है। ये आपको प्योर पचपन एच पी का मिलता है। आज मैं इसका बताने वाला हूँ। हाँ, ये 2021 मॉडल है और अब 2024 चल रहा है। ट्रैक्टर में क्या क्या चीज़ की भाई सुधार होने की ज़रूरत है और अभी तक क्या क्या चीज़ हमें फेस करनी पड़ी, और साथ में ये भी चीज़ बताऊंगा कि भाई कुछ भाई कहें कि भाई ट्रैक्टर कौन सा बढ़िया है। तो देखो भाई, सबसे पहले मैं आपको बात बताता हूँ, फिर मैं ट्रैक्टर के बारे में थोड़ा दिखाऊंगा भी और बतलाऊंगा कि भी ट्रैक्टर में छोटी छोटी सी कमी है, वो अब वाले मॉडलों में कंपनी सुधार भी रही है। देखो सबसे पहले मैं आपको बात बताता हूँ भाई, अगर कोई आदमी कोई भाई किसान ट्रैक्टर लेना चाह रहा तो सबसे पहले तो ये डिसाइड करना चाहिए कि भाई हमारे क्षेत्र में ट्रैक्टर की रीसेल किसकी अच्छी है, क्योंकि देखो किसान का एक मामला होता है कि भाई आज सपोज करो उसे ट्रैक्टर बेचना पड़ जा, तो ट्रैक्टर ऐसा ना हो कि उसे सिर पर रख के बेचना पड़े या उसकी ठीक ठाक वैल्यू किसान को ना मिले। तो इसलिए सबसे पहले ट्रैक्टर लेने से पहले किसान भाइयों को एक चीज़ ज़रूर देख लेनी चाहिए कि भाई हमारे क्षेत्र में सबसे अच्छी रीसेल वैल्यू किसकी है, क्योंकि कभी ऐसा इमरजेंसी पड़ जाती है अभी किसान को, सभी किसान भाई इस बात से सहमत भी होंगे। और देखो अपनी ज़रूरत के हिसाब से ट्रैक्टर लेना चाहिए। मैं हर वीडियो में ये बताता हूँ भाई, ये कोई नहीं कि मुझे साठ एच पी पड़ोसी ने ट्रैक्टर लिया तो पैंसठ एच पी लेना चाहिए या गांव में मेरा बड़ा ट्रैक्टर होना चाहिए। कुछ किसान क्या हैं इस तरीके की मेंटेलिटी के होते हैं और भाई वो दहेज ले लें। दहेज का मतलब ऐसा है, मतलब ट्रैक्टर ऐसा ले लें कि वो फिर उसमें ना तो फीचर्स मिलते हैं, सिर्फ एच पी मिलती हैं। बहुत सारे ट्रैक्टर ऐसे हैं, मैं नाम ना लूँगा, कि आप फीचर्स देखो कि हमें किसकी ज़रूरत है और ट्रैक्टर देखो कि भाई कैसा वर्क करता है और किस किस इम्प्लीमेंट पे हमें ट्रैक्टर चलाना है। तो जैसे भाइयों हमने उस टाइम पे साठ लिया था, ये आपको पचपन एच पी में सबसे ज़्यादा टॉर्की ट्रैक्टर मिलता है। कहने को अपनी अपनी कोई भी कहता रहे, पचपन एच पी में दो सौ इकतालीस एन एम टॉर्क कोई भी कंपनी नहीं देती है। दूसरी बात, कुछ भाई कहें कि भाई ये जो है इसकी ये वाली चीज़ टूट जाती है। तो मैं बात बताता हूँ, देखो आठ वर्ष तो हमारे पास हो गए, दूसरा ट्रैक्टर है, आज तक भाई कोई समस्या नहीं आई। ये तो अपने ऊपर चलाने के बात है। कुछ किसान भाई भाई डोले पे कुछ झटके में कुछ इस तरीके से ट्रैक्टर उतारते हैं भाई, कोई भी कंपनी का ट्रैक्टर हो वो टूट जाएगा। बाकी आप देखो इसका हमने साइलेंसर चेंज कराया था, पहले ये वाला साइलेंसर यहाँ आता था तो थोड़ा सा जो है बैंड लगते थे सांप की तरह, तो हमने जो है इसमें एक कोनी यूरो पचपन की लगाई, जो नेक्स्ट मॉडल आता है तीन सिलेंडर के साथ, सेम इंजन के साथ, डीसीएम ब्लॉक वाले इंजन के साथ आता है वो ट्रैक्टर कुछ ही दिनों के लिए, तो उसकी तो कोनी है भाई, और साठ पचपन का इसमें साइलेंसर लगवा रखा, तो ट्रैक्टर जो है बिल्कुल खुल के चलता है। अभी तक ट्रैक्टर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई। वो चीज़ बताता हूँ मैं थोड़ी सी। देखो ये वाली चीज़ भी कुछ समस्या रहती कि भाई ये वाले लूजिंग हो जाए, तो ये भी थोड़े कंपनी ने ट्रायंगल टाइप में दे दिए जिससे कि पूरी ग्रिप बनी रहती है। बाकी सौ में जो समस्या थी कि भाई सौ हिलती है, भाई दो हज़ार इक्कीस मॉडल है और काफ़ी चल भी गया ट्रैक्टर, ऐसा नहीं कि खड़ा ही रहे ना, तो भाई सौ में कोई समस्या है। जो समस्या है वो मैं आपको बताने वाला हूँ वीडियो में कि भाई समस्या है तो है, है कहाँ। देखो समस्या जैसे ये एफ सत्रह है, समस्या है यहाँ पे, ये वाली पोजीशन कंपनी को यहाँ रखनी चाहिए थी थोड़ी सी, या ये वाली चौड़ाई बढ़ानी चाहिए थी कंपनी को। अगर भाई ये चौड़ाई बढ़ जाती तो ये वाली रेस जो है फुट रेस यहाँ आ जाती, तो एक प्रॉपर मतलब वो बन जाती है। और देखो यहाँ पे पचपन एच पी मैंने बताई दिया, ये दो सौ इकतालीस एन एम टॉर्क प्रदान करने वाला ट्रैक्टर है भाई, ये पचपन एच पी में। बाकी आप इससे ऊपर जाओगे भाई साठ एच पी में तो बहुत टॉर्क की ट्रैक्टर मिल जाएंगे। और एक समस्या फार्म ट्रैक में ये आई है कि यहाँ पे भाई थोड़ा सा मोबिल दिखना शुरू हो जाता है, बाकी कोई समस्या नहीं है ट्रैक्टर में। और बैठने के बाद भी दिखा दूं मैं आपको, स्पेस भी काफ़ी है। एक भाई कहीं ना कहीं मन में कसक रहती है प्लेटफॉर्म की, स्पेस तो काफ़ी है पर जो प्लेटफॉर्म में कसक रहती है वो चीज़ है। और देखो भाई फीचर्स की जो बात कर रहा था वो है ये, उस टाइम पे हमने जब ये लिया तो टी ट्वेंटी गियर बॉक्स के साथ मिलता है और साथ में इसमें मल्टी स्पीड रिवर्स पीटीओ मिल जाती है और लाइव पीटीओ मिल जाती है। लाइव पीटीओ मतलब कि डायरेक्ट, और आप गियर के हिसाब से भी पीटीओ चला सकते हैं ट्रैक्टर की। बाकी एक चीज़ और दिखाता हूँ, अगर भाई आप farmtrac 60 powermaxx में फाइबर हुड लगाना चाहते हैं तो वो चीज़ मैं बताता हूँ किस तरीके से लगानी चाहिए। हमने ये लगवा के भाई गलती करी थी, वो चीज़ दिखाऊंगा मैं, आप वीडियो में बने रहें। वो भाई मेजर समस्या है, आप भाई ट्रैक्टर के मरघाट ये सब चीज़ें मोड़ सकते हैं अगर आपने इस तरीके से सेटिंग नहीं करी। ये देखो भाइयों, ये चीज़ हमने ऐसे करी थी, मैं फ़ोटो ऐड करूंगा अब किस तरीके से करानी है। यहीं पे यहाँ से एक तो पतरी वेल्ड करा के यहाँ पे आप करा सकते हैं, या इसकी पोजीशन थोड़ी सी आगे ले जा सकते हैं। यहाँ से भी आ सकती है भाई फ्रेम बन के, जैसे आपने वीडियो में भी देखा होगा भाई नीसू देसवाल की वीडियो में वो यहाँ से फ्रेम बन के आया है अंदर की साइड से, तो वहाँ से भी आप सेटिंग कर सकते हैं। वो भी एक प्रॉपर सेटिंग है कि भाई यहाँ से आप अंदर से प्लेट लगवा के और उसमें ये वाली प्लेट कटवा के यहाँ वेल्डिंग करवा दें। तो एक तो ऑप्शन वो है भाइयों, इस तरीके से कराएंगे। एक मैं आपको फ़ोटो ऐड करूँगा, वो तरीका भी है कि हम उस तरीके से भी करा सकते हैं जिससे कि एक प्रॉपर सेटिंग आ जाए पीछे से। और दूसरी चीज़ मैंने पहले भी बताई थी, 60 powermaxx में भाई हिच की प्रॉब्लम है। इस तरीके से देखो 3 पॉइंट है सेंसिंग के, तो यहाँ पे हिच प्रॉपर लग नहीं पाता, ऊपर वाली पिन जो है वो छोटी रहती हैं और नीचे वाली पिन जो है वो लंबी होने की वजह से अकेला आदमी भाई लगा नहीं सकता। बाकी अभी मैं थोड़ा सा चलवा के भी दिखाऊंगा। एक ट्रैक्टर में इसमें बहुत बड़ी खासियत है भाइयों, आपने कभी पहले सुना होगा कभी एच एम टी को छोटे गियर में टॉप गियर लगा के बड़े आराम से उठा दिए थे। वही देखो ये, ये तरीका, लो आरपीएम में आप टॉप गियर में ट्रैक्टर चला सकते हैं, जबकि जो भाइयों हमारा वाला ट्रैक्टर है सा पैंतालीस, उसमें भाइयों ये समस्या है, हमारा वाला ट्रैक्टर हम लो गियर में, मतलब सॉरी हाई गियर में लो आरपीएम पे नहीं चला सकते। और ये देखो कितना स्मूथ वर्क कर रहा, बिल्कुल आइडियल आरपीएम पे ट्रैक्टर चल रहा, झटके नहीं मारता ट्रैक्टर। ये मुझे इस ट्रैक्टर की भाई सबसे बड़ी खासियत लगती कि ट्रैक्टर चलते हुए लो आरपीएम पे भी झटके नहीं लेता। बाकी अदर ट्रैक्टर बहुत ज़्यादा झटके लें, जैसे एचएमटी में होता था ना, सेम वही वाली चीज़ है। तो भाइयों जो चीज़ मैं बताना चाह रहा था, अपने काम के हिसाब से ट्रैक्टर लें और थोड़ी सी परफॉर्मेंस भी दिखाई। छोटी वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि भाई कम से कम टाइम में आप ज़्यादा से ज़्यादा बातें पकड़ सकें जो बताना चाह रहा हूँ 60 के बारे में, अगर आप 108 लेने के बारे में सोच रहे हैं भविष्य में। और हाँ, एक और चीज़ बताता हूँ भाई, जितनी कीमत में, कम कीमत में ये वाले ट्रैक्टर मिल जाते हैं भाई। अब तो वैसे थोड़ी कीमत बढ़ गई है, उस टाइम पे 2021 में हमने सात बाईस का पचपन एच पी ट्रैक्टर लिया था, जबकि अदर कंपनी का साढ़े सात या पौने आठ से नीचे भाई पचपन एच पी ट्रैक्टर कोई कंपनी नहीं दे रही थी। तो ये वाली चीज़ भी थी कि भाई कम पैसों में सब चीज़ें अगर मिल जाएं भाई, इसमें आपको टी ट्वेंटी गियर बॉक्स मिल जाता है, कुछ में एट प्लस टू का गियर बॉक्स मिलता है, आपको सबसे ज़्यादा टॉर्क मिलती है पचपन एच पी में भाई। और हम चला रहे हैं भाई अपनी अपनी कोई भी कहता है, मैं तो सबसे लो मेंटेनेंस ट्रैक्टर मानता हूँ, क्योंकि 500 घंटे पर सर्विस होती है और भाई पाँच हज़ार रुपये की होती है। तो भाइयों आप बताना कौन सा ट्रैक्टर बढ़िया है। बाकी भाई सबको अपने अपने ट्रैक्टर बढ़िया लगते हैं, ये कोई बात नहीं है। मैं तो सिर्फ बताना चाह रहा था कि भाई आप कम कीमत में क्या चीज़ बेहतर ले सकते हैं। और भाई कुछ कहें कि पीपा है, भाई मैंने पचपन एच पी में इस ट्रैक्टर की कंपेयर और ट्रैक्टरों से भी करके देखी, जिन्हें ये कहते हैं कि सूंघ के निकल जा, भाई मुझे बहुत किफ़ायती लगा। बाकी अब हरिद्वार जाएंगे ट्रैक्टर को लेके, उसमें भी आपको हाई आरपीएम में ट्रैक्टर का एवरेज दिखाऊंगा कितना देता है। तो भाई वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।